So hello guys, welcome back to my YouTube channel set trying bond goal, this is Sandeep भैया। और गाइस ये बहुत ही ज़रूरी वीडियो है आप लोगों के लिए। अगर आप पेरेंट्स हैं तब तो जरूर देखिए, और आप स्टूडेंट हैं तो I know your time is very precious, but you have to also watch this video, क्योंकि अभी आप अप्रैल अटेम्प्ट में बैठने वाले हैं। आप में से हर एक को पता है कि मसला है, मसला ये शुरू होता है आपका JEE Main फर्स्ट अटेम्प्ट से, और इस पर फिर अपील भी किया था बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने दिल्ली हाई कोर्ट में अपील किया था, और अभी उस पर जो है आपका हाई कोर्ट ने, हाई दिल्ली हाई कोर्ट का एक डिसीजन आया है। अब डिसीजन क्या है, टोटल मसला क्या था और इसमें इससे होने वाले बदलाव क्या है, थोड़ा इसके बारे में अपने को डिस्कशन करना है, क्योंकि वीडियो देखने के बाद ना बहुत हद तक बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी कि पहला ये percentile system क्या है। मैं पहले भी कहता था percentile system is not a much fair, ये बिल्कुल भी परफेक्ट सिस्टम नहीं है जिससे हम बच्चे का मूल्यांकन कर रहे हैं। और मैं अभी आपको प्रूफ करके भी दिखाऊंगा, और ये आपको जानना भी चाहिए कि percentile system में क्या है, क्योंकि आप एग्जाम दे रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि एनटीए आपका मूल्यांकन किस आधार पर कर रहा है, ये आपको पता होना ही चाहिए कि, क्योंकि अभी आप बहुत सारे लोगों का जनवरी अटेम्प्ट में कट गया, बहुत सारे लोग हैं जिनका लक बढ़िया रहा और उनके कम मार्क्स पे भी बढ़िया percentile बने, पर ऐसा हो सकता है कि उन सारे लोगों का अप्रैल अटेम्प्ट में कट जाए, और ऐसा हो, ऐसा भी हो सकता है कि, कि सबका सबके साथ फेयर रिजल्ट आए नेक्स्ट। तो <clears throat> हम इसी पे बात करने वाले हैं कि पहले प्रॉब्लम क्या है एक्चुअली में, और दिल्ली हाई कोर्ट का क्या कहना है, और दिल्ली हाई कोर्ट के अकॉर्डिंग अब आगे चीजें कैसे प्रोसीड होने वाली हैं। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको ये बात बता देता हूं, क्योंकि ये वीडियो आपको सब कुछ समझा के रख देगी कि JEE Main में कितना परसेंट मेहनत काम करेगा और कितना परसेंट आपका लक काम करेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं लक यहां पर काम में आ रहा है। अब इसको आप हम, मैं इसको मैं समझाने की कोशिश करूंगा अपने वीडियो के माध्यम से। और एक बात मैं आपसे जरूर कहूंगा कि अगर आप पेरेंट्स या स्टूडेंट हैं और इस साल इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना चाहते हैं तो this is the best channel for you, must subscribe this channel, और साथ ही साथ आप बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि मेरी हर एक वीडियो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट होती है। So always try to watch my video. अगर आप पेरेंट्स हैं तो आपको खुद ब खुद काउंसलिंग का पूरा आइडिया हो जाएगा कि बच्चे की काउंसलिंग कैसे करानी है, या आप स्टूडेंट हैं तो भी देखिएगा एग्जाम के बाद कि <clears throat> आपको अपनी काउंसलिंग कैसे करनी है, because this is the best channel and this is perfectly fair channel. हम कभी किसी के प्रमोशन में नहीं फंसते हैं, लाइक that हम बच्चों के साथ वी आर ऑलवेज ऑनेस्ट। <coughs> तो चलिए गाइस शुरू करते हैं कि पहले JEE Main की प्रॉब्लम की शुरुआत कहां से हुई थी। तो इसके प्रॉब्लम की शुरुआत भाई साहब यहां से हुई थी, इस, इस प्रॉब्लम की शुरुआत यहीं से हुई थी JEE Main रिजल्ट के बाद से। जब JEE Main का रिजल्ट आया तो बहुत ज्यादा बच्चों में हड़कंप मच गया।
उसके पीछे के कुछ रीजंस थे। पहला कि दो शिफ्ट, जेई के दो शिफ्ट, 27 जनवरी वाली शिफ्ट और एक अप्रैल, एक फरवरी वाली शिफ्ट में तगड़ा वेरिएशन देखने को मिला। 90 percentile जो बच्चों का बना था 27 जनवरी वाली शिफ्ट में, although I am not saying कि this is hundred percent correct data या लाइक that, लेकिन ये बहुत सारे बच्चों का डेटा है जो ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत सारे एजुकेटर्स ने भी अपलोड कर रखा है। तो सबका ये कहना है कि 90 percentile 27 जनवरी के शिफ्ट में 135 से 140 के बीच में बना था। दूसरा, एक फरवरी में वही मार्क्स आपका 75 से 80 मार्क्स के बीच में ही बन गया। मतलब सेम percentile लेके आने के लिए फरवरी में जो बच्चा 75 से 80 नंबर भी करा होगा उसका 90 परसेंट बन गया, और जिसने 27 जनवरी के शिफ्ट में जो बच्चा बैठा था 135 से 140 मार्क्स लेके आया होगा, तब जाके कहीं उसके 90 percentile बने हैं, ठीक है। और ये 99 का भी रिस्पेक्टिव डेटा है, this is 236, this is 236। अब आप थोड़ा सा गौर करिएगा, पेपर का लेवल अगर मैं बात करूं, पेपर का लेवल अगर मैं बात करूं जनवरी शिफ्ट और फरवरी शिफ्ट में, तो ऑलमोस्ट सेम था, ऑलमोस्ट सेम था। किसी भी एक्सपर्ट से आप दोनों पेपर दे के चेक करवा लीजिए, वो खुद बता देंगे कि कितना ज्यादा फर्क है। हाँ, थोड़ा सा फर्क है नो डाउट, लेकिन ऐसा नहीं है कि इतना भी ज्यादा फर्क नहीं है कि 90 percentile बनने के लिए आपका 60 से 70 नंबर का डिफरेंस आने लगे, इतना भी ज्यादा फर्क नहीं था। पहली बात तो यह है। दूसरी बात, फिर percentile सेम लेके आने के लिए मार्क्स में इतना बड़ा डिफरेंस कैसे आ रहा है? तो कुछ यूट्यूबर ने रिजल्ट के दिन हल्ला मचा दिया कि भाई साहब एनटीए की गलती है, एनटीए की गलती है, एनटीए ने जनवरी वाले शिफ्ट में, सॉरी 27 जनवरी वाले शिफ्ट में सबसे ज़्यादा बच्चे भर दिए और 1 फरवरी वाले शिफ्ट में बहुत कम बच्चे भरे, बहुत कम बच्चे 1 फरवरी वाले शिफ्ट में बैठाए गए और जनवरी वाले शिफ्ट में सबसे ज़्यादा बच्चे क्या किया, एनटीए ने भर दिया। बहुत सारे एजुकेटर्स ने हल्ला मचाया, बहुत सारे यूट्यूबर्स ने हल्ला मचाया। कुछ यूट्यूबर्स ने तो ये भी कह दिया कि हाँ, हम जब जा रहे थे वीडियो शूट करने तो हमने देखा कि सबसे ज़्यादा बच्चे 27 जनवरी के शिफ्ट 1 से निकल रहे थे और 1 फरवरी वाले शिफ्ट से कोई बहुत कम बच्चे दिख रहे थे। तो खैर वो पता नहीं कौन से उसमें थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। एनटीए ने इसका भाई सत्यापन भी कराया कि देखो भाई ऐसा कुछ नहीं है और हम लोग जो कैलकुलेशन करते हैं, एनटीए ने साफ-साफ दिखाया कि देखिए भाई ऐसा कुछ नहीं है, हम जो कैलकुलेशन करते हैं पहले तो हम अंडर एट रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और हमारी कोशिश ये रहती है कि हर एक शिफ्ट में, हर एक शिफ्ट में लगभग ऑलमोस्ट इक्वल बच्चा बैठे, हर एक शिफ्ट में ऑलमोस्ट इक्वल बच्चा बैठे।
तो जनवरी फर्स्ट, फर्स्ट, अ, फैब के, फर्स्ट फैब के फर्स्ट अटेम्प्ट में एक लाख बाई इक्कीस हज़ार बच्चे थे और, अ, 27 को एक लाख बाईस हज़ार बच्चे थे, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं हुआ, सिंपल, ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं हुआ। टोटल ग्यारह लाख सत्तर हज़ार छत्तीस बच्चे बैठे थे इस साल, ग्यारह लाख सत्तर हज़ार छत्तीस बैठ-, बच्चे बैठे थे इस साल, और इन पूरे ग्यारह लाख सत्तर हज़ार छत्तीस बच्चों को इन्होंने क्या किया, बहुत अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया बराबर बराबर भागों में। हो सकता है कि इसमें से कुछ ना रहे हों, मतलब कुछ एग्जाम छोड़, छोड़ दिए हों, ना बैठे हों, पर टोटल बैठने वाले बच्चों की संख्या ऐसी थी। तो प्रॉब्लम तो ये थी नहीं इस पूरे काउंसिल, इस पूरे रिजल्ट में नंबर इरेगुलर डिस्ट्रीब्यूशन की तो प्रॉब्लम ही नहीं थी, क्योंकि एनटीए अपनी तरफ से हमेशा पूरी कोशिश करता है कि किसी हर एक बंदे के साथ फेयर हो, हर एक शिफ्ट में सेम नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बैठते हैं, इवन मेल फीमेल तक का रेशियो ये लोग सेम रखने की कोशिश करते हैं। तो इसमें ये वाली बात तो एक्चुअल में थी नहीं, और अगर ये वाली बात हो भी जाती तो कई हद तक ये ठीक था कि चलो एक बार गलती हो गई, अगले बार से सुधारी जा सकती है। बट एक्चुअली में जो प्रॉब्लम है, जो बात है, वो ऐसी है कि उसको आप सुधार भी नहीं सकते हो, और ये अगले साल भी होगा, अगले अटेम्प्ट में भी हो सकता है, और मे भी आने वाले जाने कितने अटेम्प्ट्स में प्रॉब्लम आएगी। बच्चों को महसूस होगा कि हाँ सर बिल्कुल मेरे साथ अनफेयर हो रहा है, मेरा दोस्त कम नंबर पे मुझसे बढ़िया percentile लेके आ रहा है और मैं अच्छा नंबर उससे लाके भी कम percentile पे हूं। क्योंकि आप ये बात अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि आपका रैंक कभी मार्क्स से नहीं आता है, percentile से आता है। आपके रैंक से आपकी percentile, आपके मार्क्स से आपके percentile बनती है और आपके percentile से आपका रैंक बनता है। तो चाहे आप जितना भी ज्यादा मार्क्स लेके आओ, अगर आपकी percentile सामने वाले से कम है तो आपका रैंक उससे कम बनेगा, इफेक्ट है। अब एक्चुअली में प्रॉब्लम फिर कहां हुई sir? Number of student almost same distributed थे, कोई भी बहुत ज्यादा का अंतर नहीं था, पहली बात। दूसरा, एक तो number of student same distributed थे, और सबसे ज्यादा जो दूसरी बात है, जो समझने वाली बात है कि पेपर का लेवल भी ऑलमोस्ट बहुत ज्यादा डिफर नहीं कर रहा था। तो फिर ऐसा क्या हो गया कि 27 जनवरी वाले जो बच्चे हैं उनके साथ ऐसा लगने लगा कि बड़ी बड़ा अनफेयर है, और इस पर कोर्ट ने क्या कहा है और आगे क्या बदलाव होने के चांसेस हैं, मैं यही डिस्कस करने वाला हूं। बिल्कुल, इनफैक्ट वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो शांति के साथ पहले सारे लोग समझेंगे, और आपसे मैं एक दो सवाल भी पूछूँगा और आपको उस सवाल का जवाब भी देना है। तो पहले हम कोशिश करते हैं इस percentile system को समझने के लिए। इस percentile system को समझते हैं कि आपका percentile निकाला कैसे जाता है और percentile system से रैंक कैसे कैलकुलेट की जाती है।
तो मैं बता देता हूं percentile system के हिसाब से हर एक शिफ्ट की अपनी अलग percentile निकाली जाती है। जैसे यहां पे 10 शिफ्ट हैं, 10 रो हैं, तो हर एक का अपना फेयर कंपटीशन होगा अपने अपने रो के बच्चों के साथ। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा है जो आपका 27 जनवरी में है, तो ये पूरा का पूरा अपना एक रो होगा, जो पूरा का पूरा रो में, इस पूरे के पूरे रो में लगभग एक लाख बाईस हजार बच्चे, एक लाख बाईस हजार बच्चे बैठे होंगे। तो इसका जो कंपटीशन है सिर्फ इन्हीं बच्चों के साथ था, उनके साथ तो फेयर कंपटीशन हो ही नहीं पाया, ठीक है, क्योंकि ये लोग डायरेक्ट, डायरेक्ट मैच को न-, नंबर्स को इक्वल नहीं करेंगे कि सब न-, जैसे ये नंबर को कभी भी इक्वल नहीं करते हैं, मार्क्स को इक्वल नहीं करते हैं। जैसे सब ने, सा-, सारे लोग अपने अपने शिफ्ट में बैठे और सबके अपने अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट मार्क्स आ रहे होंगे, तो ऐसा नहीं है कि ओवरऑल जिसका सबसे बढ़िया मार्क्स आएगा उसको ही रैंक 1 देंगे, ऐसा नहीं होता है। <coughs> होता कैसे है, इनका कंपटीशन अपने अपने किसमें कराया जाता है, इसमें अपने सिर्फ और सिर्फ अपने अपने शिफ्ट में कराया जाता है। तो मान लो ये आपका, अ, जनवरी वाला है, ये जनवरी वाला शिफ्ट है और एक बच्चा है फरवरी वाला। मैं मानने के लिए बोल रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं कि ऐसा ही हुआ होगा, पर बहुत एक्सपेक्टेड है कि इससे आपको समझ में आ जाएगा। ये जनवरी वाला शिफ्ट है और ये आपका फरवरी वाला शिफ्ट है। अब आप समझने की कोशिश करिए, जनवरी वाला शिफ्ट में 1,22,000 बैठे थे और फरवरी वाले में 1,21,000 बैठे थे, तो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स में कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं था। अब होगा क्या, पहले इनके हर एक बच्चे के फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और टोटल मार्क्स को टोटल मार्क्स के बिहाफ पे डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया जाएगा। हर शिफ्ट के बच्चों के मार्क्स को टोटल मार्क्स को डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया जाएगा, क्योंकि पहले आपके मार्क्स से percentile कैलकुलेट होगा और ऐसे ही हर शिफ्ट के बच्चों के मार्क्स से percentile कैलकुलेट होगा। और जब एक बार सबका percentile आ जाएगा तो पूरे percentile को एक साथ डिक्रीजिंग ऑर्डर में सजा दिया जाएगा और उसके बाद फिर रैंक देना शुरू किया जाएगा। आप फिर से समझिए, पहले जितने भी शिफ्ट हैं हर शिफ्ट के बच्चों के मार्क्स को कैलकुलेट किया जाएगा, पहले टोटल मार्क्स को डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखेंगे, उसके बाद उसके बिहाफ पे percentile निकालेंगे, फिर हर एक शिफ्ट के बच्चों का percentile निकल गया तो सब एक प्लेटफॉर्म पे आ गए। सबका मार्क्स अलग-अलग हो सकता था, पेपर अलग-अलग होने की वजह से मार्क्स को डायरेक्टली इन्होंने कंपेयर नहीं किया, इन्होंने percentile को कंपेयर किया, रिलेटिव मार्क्स को कंपेयर किया। तो percentile एक बार सबका आ गया ना, तो अब percentile से percentile को मैच करेंगे। जैसे फरवरी में किसी का 99 percentile है और यहाँ पे किसी का 98 percentile है, तो ये बोल देंगे कि हाँ फरवरी वाला 99 percentile वाला बच्चा यहाँ के 99 percentile के बच्चे से अच्छा है। अगर यहाँ किसी का 280 मार्क्स है और यहाँ किसी का 260 मार्क्स है, तो तुम्हें बिल्कुल नहीं कह सकते हो कि 260 वाले की रैंक 280 वाले से खराब बनेगी, इसकी अच्छी भी बन सकती है। ये percentile पे डिपेंड करेगा। तो ये percentile है क्या, how to calculate percentile. तो percentile पहले कैलकुलेट करना सीखते हैं।
तो होगा क्या, जितने बच्चों के फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और टोटल मार्क्स होंगे उसको ये लोग क्या करेंगे, डिक्रीजिंग ऑर्डर में ऐसे सजा देंगे। अब हर शिफ्ट में ऐसे ही सजा देंगे, हर शिफ्ट में दसों शिफ्ट में ऐसे ही सजा देंगे। अब जो जिसका सबसे ज्यादा मार्क्स होगा इसको ही दे देंगे हंड्रेड percentile. अब देखना कमी पकड़ते चलना, ऐसे ही तो दस शिफ्ट है, दस शिफ्ट में दस लोग एटलीस्ट मिनिमम दस लोग ऐसे होंगे, दस लोग तो ऐसे होंगे ही जिनके सबसे ज्यादा मार्क्स रहे होंगे उस पूरे ऑल ओवर स्टूडेंट्स में, तो उनको मिल गया हंड्रेड percentile. ऐसा भी हो सकता है किसी शिफ्ट में एक से ज्यादा नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हों जिनके सबसे ज्यादा मार्क्स हो, मतलब दो बच्चों के मान लो दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी नंबर आ गए तीन सौ में से, तो अब इन दोनों को क्या देना पड़ेगा, हंड्रेड percentile. दो लोगों के percentile बिल्कुल सेम हो सकते हैं पर रैंक सेम नहीं होगी। रैंक कैसे डिसाइड होगी आगे बताता हूं। तो सोचो, मान लेते हैं जनवरी वाले शिफ्ट में, मान लेते हैं सबसे अच्छे अच्छे बच्चे, क्रीम बच्चे जनवरी वाले शिफ्ट में बैठ गए। अब यहां पे जनवरी वाले शिफ्ट में बैठ गए और तीन सौ में से टोटल तीन सौ का पेपर था। अब इसमें जो हाईएस्ट मार्क्स लेके आया वो दो सौ अस्सी मार्क्स का आया। तो अब जो दो सौ अस्सी और उसके बाद दो सौ अस्सी से नीचे ही बाकी लोगों के मार्क्स थे क्योंकि हमने डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा हुआ है। तो जो हाईएस्ट मार्क्स आया कितना है, दो सौ अस्सी। तो ये दो सौ अस्सी वाले बच्चे को पता है कितनी percentile मिलेगी, हंड्रेड percentile. अब मान लेते हैं फरवरी वाले शिफ्ट में या किसी भी शिफ्ट में नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बहुत, मतलब बहुत अच्छे नहीं बैठे हैं, एवरेज और ठीक ठाक बच्चे बैठे हैं, इनके जैसे फाड़ू बच्चे नहीं बैठे हैं, टॉपर्स नहीं बैठे हैं, तो क्या होगा? तो मान लेते हैं कि इसमें जो मैक्सिमम गया, इसमें जो मैक्सिमम गया दो सौ पचास ही गया तीन सौ में से, तीन सौ में से क्या हुआ, दो सौ पचास ही गया। तो अब एनटीए के एज पर रूल ये बच्चा जो दो सौ पच्चीस लेके आया वो कतई इसके बराबर नहीं था। अगर सेम पेपर भी करा देते ना तो भी हो सकता था कि इससे क्या हो जाए, पीछे हो जाए, बहुत हद तक चांस है, पर एनटीए के रूल के हिसाब से इसको भी हंड्रेड percentile देना पड़ेगा। तो अब दोनों को हंड्रेड percentile अगर मिल गया तो रैंक किसकी अच्छी मानी जाए, ये सवाल है। तो मार्क्स से एनटीए बोलेगा कुछ लेना देना नहीं है, हमें देखेंगे कि मैथ्स में किसका percentile ज्यादा है, और अगर अनफॉर्चुनेटली मैथ्स में इसका percentile ज्यादा ही आ गया इससे, तो ये टॉप कर जाएगा, इसको ए I R one दे दिया जाएगा। समझ रहे हो? तो दो सौ अस्सी नंबर तीन सौ में से लेके आने वाला बच्चा रह गया और दो सौ पचास नंबर वाला ए I R one हो गया। समझ रहे हो? ये पहली प्रॉब्लम है percentile में, जो तुम्हें साफ साफ दिख रही होगी, क्लियरली क्लियरली दिख रही होगी, ठीक है। बट प्रॉब्लम यही नहीं है, अभी और प्रॉब्लम सुनो। पहली प्रॉब्लम तो तुम्हें पहचान में आ गई होगी, जिन लोगों को आ गई होगी कमेंट बॉक्स में लिख दें। दूसरी प्रॉब्लम क्या है, दूसरी प्रॉब्लम क्या है कि मान लो डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा गया है, एक बच्चा ऐसा है जिसके दो सौ चालीस नंबर आ रहा है और दो सौ चालीस नंबर आने पर कम से कम हजार लोग ऐसे हैं जो इससे अच्छे मार्क्स लेके आए हैं।
अब इन हजार इसके बीच में होंगे और इसका जो नंबर होगा वो कौन सा वाला होगा, तो भाई साहब एक हज़ार एकवां नंबर होगा। अगर वो सिर्फ इसको देखा जाए तो टॉपर को तो 280 नंबर दे दिया गया, उसके बाद नीचे बढ़ता गया तो देखा गया कि 240 नंबर से ज्यादा लेके आने वाले कितने लोग हैं, हजार लोग हैं। अब इस बंदे की percentile निकालनी है जो 240 लोग, 240 नंबर लेके आया है, इसकी हमें percentile निकालनी है। तो अपने को ये percentile अगर निकालनी हो तो देखो percentile निकालने का तरीका क्या होगा। तो देखो percentile पहले क्या होता है, तो percentile से ये पता चलता है कि कितने लोग आपसे आगे हैं। percentile का परसेंटेज से कोई लेना देना नहीं है। अगर किसी का 100 percentile है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो 300 में से 300 लेके आया है, वो 300 में से 200 भी लेके आएगा तो भी 100 percentile ला सकता है, अगर वो सबसे ज्यादा नंबर अपने शिफ्ट में या अपने रो में लेके आया हो तो। मेन खेल रो स्कोर का है, आपके रो स्कोर से आपकी percentile कैलकुलेट होगी और आपके percentile से आपका रैंक कैलकुलेट होगा। कभी भी डायरेक्टली रो स्कोर से आपकी रैंक नहीं कैलकुलेट की जाएगी, ये बात समझिएगा। तो अब percentile निकालने का तरीका क्या है, जैसे मान लो मेरी, मेरी percentile है 99 percentile, तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरे रो में जितने भी लोग बैठे थे उसमें से मैं 99 परसेंट, मैं उन 99 percentile में से हूं, मतलब 99 परसेंट में से, मतलब मैं 99% लोगों से आगे हूं। जैसे अगर मेरे रो में 100 लोग बैठे हैं तो मैं 99 लोगों से आगे हूं। अरे बेटे मैं पॉइंट बात समझ में आ रहा है? तो 99 percentile का मतलब ये हुआ, 99 percentile का मतलब हुआ कि 100 माइनस 99 करो एक आया, तो इसका मतलब हुआ कि 1% लोग मुझसे अभी भी आगे हैं। अगर किसी का 95 percentile है, इसका मतलब ये है कि अपने रो में से, अपने रो में से वो 5% लोगों से पीछे चल रहा है। 95 तक पहुंचा, इसका मतलब 5 अभी भी बाकी थे, पांच परसेंट, पांच परसेंट लोग अभी भी बाकी हैं। तो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के 5% लोग ऐसे हैं जो उससे आगे हैं। अगर किसी का 90 percentile है, इसका मतलब उसके रो में से 10 percentile लोग जो हैं उसके आगे हैं। अब ऐसे सोचो कितने रो हैं, तो 10 रो हैं, ऐसे 10 रो हैं, तो दसों रो को मिला के अपन लोग क्या करने वाले हैं, कैलकुलेट करने वाले हैं। तो percentile कैलकुलेट करने का तरीका क्या होगा, percentile सिर्फ और सिर्फ रो, रो स्कोर से कैलकुलेट किया जाएगा। तो 1000 नंबर, एक हजार एकवां नंबर इसका था, तो कितने लोग इससे आगे थे, 1000 लोग इससे आगे थे। तो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जिनसे या तो ये आगे है या इनके बराबर है, वो कितने होंगे, तो भाई साहब एक हजार वन एट सेवन में से हम 1000 घटा देंगे और अपान में भाग दे देंगे किससे, टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट से। तो one two two one eight seven और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तो ये आएगा 99.18। और आगे जितने भी हो जाएं, जितने भी हम लगभग डेसिमल के बाद 7 स्थान तक, 7 प्लेसेस तक पूरे डेसिमल के साथ percentile लिख लेती हैं। तो इस बच्चे का जो percentile है वो कितना है, 99.18 और समथिंग percentile इस बच्चे का आया है। <coughs> तो कितना, कितने लोग इससे आगे हैं, तो 0.85 percentile जो है, परसेंट लोग जो हैं इस टोटल नंबर के 0.85% मोटा मोटी इतने लोग इससे आगे चल रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ यानी कि कुल मिला जुला के 1000 लोग इससे आगे चल रहे हैं। तो percentile निकालने का तरीका क्या है, ये है। अब देखो अब यहीं अगर कोई बच्चा मान लो 200 ही लेके आता और उससे लोग हजार, उससे भी हजार लोग आगे हैं, तो इस केस में भी, इस केस में भी जब तुम इसका percentile निकालोगे तो 200 नंबर पे भी इसका बनेगा 99.14। तो percentile डिफाइन करने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है मार्क्स के साथ साथ, वह ये है कि कितने लोग आपसे आगे हैं। अगर मेरे 100 नंबर आए और मुझसे आगे कोई नहीं है तो मेरा ही 100 percentile बन जाएगा। बात समझ लो, हालाँकि ऐसा होता नहीं है, कम से कम लेके तो आना पड़ेगा कम से कम इतना। लेकिन जनरली अगर मैं बात करूँ तो percentile system में एक प्रॉब्लम तुम्हें दिख गई होगी कि भाई साहब इस बात पे डिपेंड करेगा कि अच्छे बच्चे कितने हैं, आप कितना नंबर लेके आ रहे हैं मायने रख रहा है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी मायने रख रहा है कि आपके शिफ्ट में, आपके शिफ्ट में आपसे आगे कितने लोग हैं। अब अगर ऐसा है तो तुम दूसरे शिफ्ट के साथ कंपेयर करके देखो, 99 percentile बनने में इस केस में दो सौ, 200 नंबर ही लाना पड़ा और यहाँ पे 240 नंबर लेके आना पड़ रहा है 99 percentile <coughs> प्लस बनाने के लिए। मतलब अगर तुम्हारे शिफ्ट में नंबर ऑफ स्टूडेंट अच्छे ज्यादा बैठ जाएँ तो तुम्हारे कम नंबर होने, अच्छे नंबर होने के बावजूद भी तुम कम percentile पे चले जाओगे। और चूँकि percentile कम हो गया तो जब दूसरों से कंपेयर किया जाएगा तो तुम्हारा नंबर नहीं कंपेयर किया जाएगा दूसरे शिफ्ट में, दूसरे शिफ्ट के लोगों से तुम्हारी percentile कंपेयर की जाएगी। तो पता चला उसके यहाँ ज्यादा अच्छे बच्चे नहीं थे, तो इसके वजह से क्या हो गया, इसके वजह से उसके कम नंबर पे भी अच्छी percentile बन गई और वो तुमको बीट कर गया, क्योंकि रैंक तो ओवरऑल देखी जाएगी, रैंक तो अपने शिफ्ट में देखी नहीं जा रही है, रैंक तो अपने शिफ्ट में नहीं देखी जा रही है, percentile जो है अपने शिफ्ट की निकाली जा रही है और सारे शिफ्ट के साथ मैच कर ली जा रही है। और ये प्रॉब्लम थी जो तुम्हें सामने सामने दिख रही है। टोटल 8 टॉपर बैठ गए थे 27 शिफ्ट पर, 20 जनवरी 21 जनवरी के शिफ्ट पर टोटल 8 टॉपर बैठ गए थे। और यही रीजन था कि इतना अच्छा मार्क्स लेके आने के बावजूद भी 27 जनवरी शिफ्ट में क्या हो गया, कम, कम, अ, अच्छा percentile, अ, मतलब अच्छे मार्क्स पे भी कम percentile बन गया। अब तुम बताओ, आप लोगों से मैं कहूँगा आप चैट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि क्या सिर्फ और सिर्फ मेहनत ही सफिशिएंट था, मेहनत के साथ साथ क्या थोड़ा लक नहीं काम कर रहा है? जबकि एग्जाम ऐसा परफेक्ट, ऐसा फेयर होना चाहिए, एग्जाम ऐसा फेयर कंपटीशन होना चाहिए जिसमें हम लक के बजाय किस पे ध्यान दे रहा हूँ, इस बात पे ध्यान दे रहा हूँ कि किसने कितना मेहनत किया है। क्योंकि अगर किसी शिफ्ट में थोड़ा सा कम तैयारी वाले बच्चे बैठ गए और किसी शिफ्ट में बहुत अच्छे तैयारी वाले बच्चे बैठ गए तो बाकी लोग तो डूब जाएँगे, वो सारे लोग डूब जाएँगे जो बहुत अच्छे त-, जिस शिफ्ट में सबसे अच्छे तैयारी वाले बच्चे बैठे हैं, और वो सारे लोग कम percentile पे भी अच्छी रैंक बना ले जाएँगे जिनके शिफ्ट में, जिनके शिफ्ट में क्या है, थोड़ा सा कम तैयारी वाले बच्चे बैठे हैं। तो आप ये सोच के देखिए कि ये कितने हद तक ये percentile system सही है। अगर ये पूरा एग्जाम एक होता ना तो percentile system की रिक्वायरमेंट ही नहीं पड़ती। सबको नॉर्मलाइज करने के लिए सबको एक प्लेटफॉर्म से मार्क्स के आधार पे पूरा आप नहीं डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि अगर किसी का पेपर टफ बन गया तो बच्चे हल्ला करने लगेंगे कि उनका पेपर टफ था, इस वजह से हमारा पेपर टफ है तो हमारा कम मार्क्स पे भी क्या, हमारे मार्क्स कम आ रहे हैं, लेकिन उनका पेपर आसान है तो उनके मार्क्स क्या आ रहे हैं, ज्यादा आ रहे हैं, और आप हमारे मार्क्स को उनके मार्क्स से कैसे डायरेक्टली कंपेयर कर सकते हो। तो मार्क्स ना कंपेयर करते हुए इन्होंने percentile system बनाया, लेकिन कहीं ना कहीं आपको दिख गया होगा कि percentile system में भी खामियाँ हैं। ये परफेक्टली सोल्यूशन नहीं है, ये उतना भी ज्यादा, उतना भी ज्यादा फेयर कॉम्पिटिशन नहीं करा रहा है, कहीं ना कहीं ये थोड़ी बातें लक पे डिपेंड कर रही हैं। और इसमें गलती एनटीए की नहीं है, सबको पता है, एनटीए को भी पता है, और वीडियो देखने के बाद से आपको भी पता चल गया होगा या इससे पहले से भी आपको पता होगा और कि भाई इसमें ऐसा केसेस बार-बार होने की पूरी संभावना है। हालाँकि, अ, इस पे <coughs> ये जो बात है, ये जो percentile system वाली बात है, ये अगर सिर्फ एक पेपर हो जाए ना तो पूरा फेयर कंपटीशन हो जाएगा, जैसे नीट में होता है कि भाई जिसके सबसे ज्यादा मार्क्स हैं उसको आपने सबसे बढ़िया रैंक दे दिया, उसके बाद वाले को उससे कम रैंक, उसके बाद वाले को उससे कम रैंक दे दिया। तो अगर ये पूरा फेयर हो जाए ना तो फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है, एक पेपर हो जाए तो। पर जब भी मल्टीपल पेपर होता है तब ऐसा प्रॉब्लम होने की आ, बिल्कुल चांसेस रहते हैं। अब इन लोगों ने कहा था कि यार बहुत ऐसे मतलब इंटरनेशनल लेवल पे ऐसे percentile system चलता है, जीमैट वगैरह पे भी चलता है, तो हाँ चलता है नो डाउट, लेकिन वहाँ प्रॉब्लम तो समझिए क्या है, वहाँ प्रॉब्लम है, वहाँ, अ, एक साथ सबका मतलब अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लोग होते हैं, वहाँ मजबूरी है। percentile system मैं नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट खराब है, बट वहाँ मजबूरी है कि percentile system ही एक फेयर सोल्यूशन हो सकता है, पर यहाँ पे कोई मजबूरी नहीं है। दूसरे एग्जाम्स में उनके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, पर हमारे पास तो ऑप्शन है। अगर इंडिया में वैसे हमारे पास इतने सिस्टम नहीं है, अगर इंडिया में भी इतने सिस्टम होते और नीट की तरह हमारी प्रिपरेशन कराई, हमारा एग्जाम एक साथ सबका कराया जाता, तो ऐसी प्रॉब्लम होती ही नहीं। बस यही एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बच्चों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। हो सकता है कि कोई अच्छा बच्चा भी होगा जिसके अच्छे मार्क्स रहे होंगे, पर उसकी percentile कम बन गई होगी और उसे बहुत दुख हो रहा होगा। और बच्चों की मानसिक स्थिति ऐसी होती है कि अगर उनके साथ अनफेयर किया जाए तो उन्हें बड़ा दिल से बुरा लगता है। तो ये चीज़ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और अगर मैं बात करूँ तो हाई कोर्ट ने इस पे क्या बोला, तो हाई कोर्ट का पहले मामला समझिए। इतना पहले आप मुझे बता दीजिए कि ये क्लियर हो गया कि नहीं, percentile system कैसे बनाया जा रहा है और किस हिसाब से आपकी रैंक बनाई जा रही है, आपको क्लियर हो गया कि नहीं। अगर क्लियर हो गया हो तो हम पहले हाई कोर्ट पे चलते हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट ने इस पे क्या बोला। दिल्ली हाई कोर्ट ने जो इस पे बोला है, दिल्ली हाई कोर्ट ने ये बोला, दिल्ली हाई कोर्ट ने ये बोला कि भाई, अ, अ, इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा JEE Main के रिजल्ट के निर्धारण में, आई थिंक ये आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा, दिल्ली हाईकोर्ट ने इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा JEE Main के रिजल्ट निर्धारण में इस्तेमाल की जाने वाली normalisation प्रक्रिया की चुनौती को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया। इन्होंने इस याचिका को खारिज कर दिया और क्या कह के खारिज किया आप ये समझिए। दिल्ली हाईकोर्ट ने इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा JEE Main के रिजल्ट निर्धारण में इस्तेमाल की जाने वाली normalisation प्रक्रिया को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया। न्यायमूर्ति श्री हरिशंकर की पीठ ने कहा कि JEE Main जहां से आईआईटी, एनआईटी और अन्य जीएफटीआई या एसएफटीआई में प्रवेश का रास्ता निकलता है, कोर्ट की कार्रवाई का विषय हो सकता है। यह अपने आप में गंभीर मामला है। अदालत ने पाया कि सेतु विनीत गोनिका, गोनिका विनीत गोनिका ने ये याचिका दायर की थी, याचिका आवश्यकता को पूरा नहीं करती है। कोर्ट ने यह भी कहा, तथ्य यह है कि याचिकाकर्ता को परीक्षा के दौरान पूरी चयन प्रक्रिया और मार्किंग पॉलिसी के बारे में जानकारी थी। इसके बाद इसके बाद भी रिजल्ट आने की प्रक्रिया को चुनौती देने की मांग की है। मेरा विचार इस पर सुनवाई करना ठीक नहीं है। इन्होंने बोला कि भाई जिसने भी याचिका अपील याचिका दायर की है उसको सब पता था कि percentile system क्या है, किस तरीके से लोग एग्जाम कराएंगे और उनका रिजल्ट किस बेसिस पे आएगा। ये जानने के बाद भी वो एग्जाम में बैठे और जब रिजल्ट आया तो वो क्या कर रहे हैं, अब उनके ऊपर उंगली उठा रहे हैं, जबकि इनको पहले से सब पता था। तो इसीलिए इसी वजह से इस पे इस विचार में इन्होंने सुनवाई करने से मना कर दिया। अदालत ने कहा कि याचिकाकर्ता 27 जनवरी को JEE Main में उपस्थित हुआ था। normalisation प्रक्रिया के अनुसार परीक्षा का परिणाम 22 फरवरी को percentile में घोषित किया गया था। इसमें कहा गया कि याचिकाकर्ता की चुनौती कुछ हद तक अस्पष्ट प्रतीत होती है। JEE Main प्रशासनिक कानून में एक अच्छी तरह से बनाई गई व्यवस्था है। एक उम्मीदवार जिससे पहले ही परीक्षा के बारे में पता हो, आयोजन करने के रूल के बारे में पता हो, उसके बाद वह आयोजित होने के तरीके को चुनौती नहीं दे सकता है। ये चीज हमें भेज दूंगा, आप पढ़ लीजिएगा। लेकिन मुझे बिल्कुल भी मतलब मैं तो बिल्कुल सहमत नहीं हुआ। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं मतलब court is not taking right decision, बिल्कुल ऑब्वियसली जुडिशरी सबसे ऊपर है, बट फिर भी as a student, as a your बड़ा भाई भाई मैं तो बिल्कुल इस बात से सहमत नहीं हूं। और मैं अब भी कहता हूं percentile system में कमी है। एक पेपर अगर करा दिया जाए तो बिल्कुल बच्चों का फायदा होगा। अब चाहे जो कोचिंग वाला, जो यूट्यूब वाला, जो ढिढोरा पीट ले कि बच्चों में ही गलती है, मैं ये नहीं कहता कि बच्चों में भाई जो अच्छा करेगा वही अच्छा रिजल्ट लेके आएगा, सिंपल लॉजिक है। लेकिन कहीं ना कहीं एग्जाम में थोड़ा सा तो है। अच्छा, ये किसी के हाथ में नहीं है, एनटीए चाहे तो भी नहीं सक, कहीं सही कर सकती है, क्योंकि एनटीए को सपने थोड़े ना आ रहे हैं कि कौन सी शिफ्ट में सबसे अच्छे वाले बच्चे डालने हैं। उन्होंने जानबूझ के तो ये करा नहीं, अभी तुम्हारी किस्मत, लेकिन एग्जाम में फिर किस्मत कहां से आ गई, यही तो प्रॉब्लम है। एनटीए को तो पता नहीं था, उन्होंने क्या करा, रैंडम स्लॉट्स बुक किए और रैंडम बच्चों को भर दिया, है ना। <clears throat> कंप्यूटर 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 जी ने क्या किया, वो तो प्रोग्रामिंग रहती है, उस प्रोग्राम के तहत उन्होंने सारे रेशियोज को ठीक ठीक करके उन्होंने क्या करा, सबको भर दिया और उसी के अकॉर्डिंग उन्होंने percentile निकाल दिया।
तो वो तो अपने भी रूल से वचनबद्ध हैं। लेकिन तुम सोचो कि इसमें प्रॉब्लम क्या हो गई कि उन्हें सपने नहीं आ रहे थे कि किसमें बढ़िया बढ़िया बच्चे हैं और वो सारे बढ़िया बच्चे तुम्हारे शिफ्ट में बैठ बैठ गए, तो यहीं तो गड़बड़ हो गई ना, यहीं तो गड़बड़ हो गई, क्योंकि सारे बच्चे तुम्हारे शिफ्ट में बैठ गए, तुम्हारे शिफ्ट में कंपटीशन हाई हो गया, तुम अच्छा नंबर लेके आके भी तुम खराब percentile पे पड़े हो और तुम्हारा दोस्त जिसके खराब मार्क्स थे वो अच्छे percentile पे है, और ऑब्वियस सी बात है वो, वो तुमसे अच्छा रैंक लेके आएगा, क्योंकि जिसका percentile बढ़िया है उसका रैंक डेफिनेटली तुमसे बढ़िया बनेगा ही बनेगा, चाहे तुम्हारा मार्क्स उससे बढ़िया हो या ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ना एनटीए को ना किसी को। और यही तो लोचा है। तो इस पे इन्होंने कोई खास सुनवाई नहीं करी और इन्होंने बोला कि भाई इस बहुत सारे लोग इस पे इस फार्मूले पे आ, मतलब देश दुनिया भर में ये फार्मूला यूज किया जा रहा है और एनटीए ने बहुत सोच समझ के बनाया होगा फलाना ढिमकाना। बट ठीक है, ये बिल्कुल फार्मूला यूज होता है, बहुत बड़े बड़े एग्जाम्स में यूज होता है, पर वहां पे इससे अच्छा कोई ऑप्शन नहीं है। It's a option, ठीक ऑप्शन है, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन इससे भी अच्छा फेयर एग्जाम हो सकता है अगर सबको एक साथ कराया जाए तो। मुझे पता है इंडिया में सिस्टम्स की कमी है, इतने ज़्यादा सिस्टम नहीं है ऑनलाइन मोड में कराने के लिए। आने वाले टाइम में हो सकता है ये लोग इसको मैनेज कर पाएं, क्योंकि 12 लाख बच्चों को एक साथ बैठाना एग्जाम में इतना भी आसान नहीं है। मैन पावर चाहिए, टेक्निक चाहिए, मतलब टेक्निकल सपोर्ट भी चाहिए। I know, I I agree with this, but कोशिश हमें करनी चाहिए। इसमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा फॉल्ट तो है, थोड़ी सी कमी तो है, और ये आगे भी हो सकता है, अभी भी हुआ है और आगे भी होगा और ये होता रहेगा। तो तुम लोग जितने भी स्टूडेंट्स हैं, देखो एनटीएस में मैं यही गुजारिश कर सकता हूं भैया, कोशिश करिए एक शिफ्ट में हो जाए तो बहुत बढ़िया रहेगा, है ना। Pen paper वाले पे तो बहुत भरोसा नहीं रहता है, लेकिन Pen paper वाला भी हो जाए, क्योंकि IT YT का पेपर लीक नहीं हुआ है अभी पुलिस वालों की तरह, लेकिन ठीक है Pen paper वाला भी ठीक है। लेकिन अब डिजिटली हम शिफ्ट हो चुके हैं तो digitally is a better option. But बच्चों से मैं यही कहूंगा कि भाई we have to be ready, क्योंकि इसको बहुत दिल पे नहीं लेना है, क्योंकि कहीं ना कहीं एग्जाम के साथ साथ हमारा लक हमारे साथ काम कर रहा है। उन बच्चों का लक जो फरवरी में थे उनका भी एक लक था, और जो जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट में थे उनका भी एक लक था। और इसमें ना तो कोर्ट कुछ कर सकता है, ना एनटीए कुछ कर सकती है, कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर कुछ करना होगा तो सिर्फ तुम कर सकते हो। तुम जितना ज्यादा मेहनत कर सकते हो भैया मेहनत करो, तैयार रहो कि तुम्हें कौन से शिफ्ट में लोग डालेंगे, you don't know. तुम्हारे शिफ्ट में कितने टॉपर आने वाले हैं, you don't know. तो be ready for each and every situation. आप जितना मेहनत कर सकते हो उतना मेहनत करो, ताकि अप्रैल वाले अटेम्प्ट में ऐसा आपको ना देखने को मिले। क्योंकि भाई चाहे जितना भी लक, आ, आ, कोई लक के सहारे रह ले, अगर आप मेहनत करोगे तो वो उस मेहनत का फल तो आपको आज नहीं तो कल मिलेगा। JEE Main में नहीं मिलेगा, कहीं और मिलेगा। बहुत सारे एग्जाम्स हैं ऑलरेडी, बहुत सारे लोग फॉरेन भी चले जा रहे हैं, ठीक है। तो there are many options, don't worry guys. सिर्फ एक एग्जाम आपके करियर को डिसाइड नहीं करता है। और जो बहुत अच्छे बच्चे हैं उनको तो बिल्कुल टेंशन नहीं होता है। भाई इंडिया में आईआईटी नहीं मिली तो कोई बात नहीं, आईएससी जाएंगे, आईएससी भी नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं, फॉरेन जाएंगे। तो don't worry.
<laughs> मैं इस पे ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहेंगे, चाहूँगा, बट ठीक है, बट मैं तुमसे यही कहना चाहता हूँ भाई, परेशान मत हो, जो हुआ सो हुआ, और ये percentile system आगे अगर रहेगी तो ये ऐसा होगा और होता रहेगा। तुम अपने ऊपर ध्यान दो, सिंपल लॉजिक है। कोर्ट ने तो कुछ नहीं किया, बट, uh, अब इसमें मैं भी कुछ कहना नहीं चाहूंगा, लेकिन नो, नो, इस, इस percentile system में जिसको भी समझ में आ गया होगा कि भैया ग्लिच है तो फटाफट मैसेज कर देना, और, uh, बाकी तो सब ठीक है, क्या ही कहूं मैं। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।